Welcome you all to the channel. Supreme Court ने रिसेंटली यानी कल 5 मई 2021 को एक काफ़ी लैंडमार्क जजमेंट, जिसे मराठा रिजर्वेशन केस बोला जाता है, उस पर एक काफ़ी लैंडमार्क जजमेंट दिया, तो हम उसे ब्रीफली डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले I would like to request, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the channel and video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो मराठा रिजर्वेशन केस को जानने से पहले हमें जानना होगा indra Sawhney case. Indra Sawhney case क्या है? Indra Sawhney versus Union of India का केस 1992 का केस है, जो बीपी मंडल कमीशन के रिकमेंडेशन को जब विश्वनाथ प्रताप सिंह गवर्नमेंट ने इम्प्लीमेंट करा था, उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने जब इम्प्लीमेंट करा था तो indra sawhney केस आया था 1992 में। इसमें Supreme Court ने जो रिजर्वेशन का क्राइटेरिया है उस पर काफ़ी अच्छा एक लैंडमार्क जजमेंट दिया था, जिसमें Supreme Court ने बोला था कि जो मैक्सिमम रिजर्वेशन है वो 50% होना चाहिए किसी भी सीट का। किसी भी पर्टिकुलर अगर वैकेंसी आती है तो उसका 50% सीट्स ही रिजर्व होना चाहिए, वो क्रॉस नहीं होना चाहिए। इसको मैं एक एग्जांपल की सहायता से समझाता हूँ। अगर सपोज किसी भी स्टेट में या सेंट्रल गवर्नमेंट का अगर वैकेंसी है तो वो 1000 सीट्स है और 1000 सीट्स में से आप 50% यानी 500 सीट्स ही रिजर्व कर सकते हैं, उसके ऊपर नहीं जा सकते। वो reserve seat OBC, schedule caste, schedule tribes, ये सारे जो कास्ट है ये इनको रिजर्व किया गया है, इनके लिए वो 50% का क्राइटेरिया रिजर्व किया गया, इसके ऊपर आप नहीं जा सकते। इसके ऊपर तभी जा सकते हैं जब कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस हो, यानी कुछ इमरजेंसी सिचुएशन हो ऐसा, तभी आप 50% का क्राइटेरिया क्रॉस कर सकते हैं, अदरवाइज आप नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में उसके ऊपर नहीं जा सकते। नेक्स्ट, Supreme Court ने कहा था indra sawhney केस में कि प्रमोशन में रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए, यानी आप अगर एक बार किसी भी जॉब को पा लेते हैं तो उसमें आपके लिए रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए। रिजर्वेशन की कैटेगरी में क्रीमी लेयर को एक्सक्लूड करना चाहिए, जैसे कि ओबीसी में होता है कि जो क्रीमी लेयर होते हैं, जो वेल ऑफ होते हैं, उनको रिजर्वेशन का बेनिफिट्स नहीं मिल पाता, तो उन्हें क्रीमी लेयर बोलते हैं। तो क्रीमी लेयर को रिजर्वेशन की कैटेगरी से एक्सक्लूड करना चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रिजर्वेशन कहाँ कहाँ यूज़ होता है, कहाँ इसके बेनिफिट्स मिलते हैं। तो रिजर्वेशन का जो बेनिफिट है वो गवर्नमेंट जॉब्स में मिलता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का हो या स्टेट गवर्नमेंट का हो। कॉलेजेस में एडमिशन के टाइम पे रिजर्वेशन आपको हेल्प करता है आपको एडमिशन मिलने के लिए। लेकिन एक एक्सेप्शन है जो कि तमिलनाडु गवर्नमेंट से रिलेटेड है। 76th constitutional amendment के बाद से जो तमिलनाडु में है वो 69 to 70% reservation पहुंच चुका है, तो जो कि काफ़ी हाई है, और ये करा गया था 76th constitutional amendment के बाद। तो हम महाराष्ट्र का केस जानते हैं। महाराष्ट्र में ये हो रहा था कि जो मराठी कम्युनिटी था, जो मराठास थे, वो काफ़ी टाइम से आंदोलन कर रहे थे। उन्होंने रेल रोको, रास्ता रोको, चक्का जाम, बहुत सारे चीज़ें किया। उसके बाद से जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट थी उसने गायकवाड़ कमीशन बनाया। गायकवाड़ साहब बॉम्बे हाई कोर्ट के जज थे, तो वो रिटायर्ड जज थे। तो रिटायरमेंट के बाद उनको एक गायकवाड़ कमीशन को हेड बनाया गया और गायकवाड़ कमीशन ने रिसर्च करने के बाद बताया कि जो मराठी कम्युनिटी है महाराष्ट्र स्टेट में, मराठाज हैं, they are socially and educationally backward, तो उनको स्टेट में रिजर्वेशन मिलना चाहिए so that they can they can be uplifted, तो उनको रिजर्वेशन बहुत ज़रूरी है। तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने गायकवाड़ कमीशन का रिकमेंडेशन मानते हुए 13% रिजर्वेशन दिया मराठास को। आपको एक बात बता दूं कि जो 50% ऑलरेडी महाराष्ट्र में रिजर्वेशन तो था ही, प्लस 13% एक्स्ट्रा जो कि अब हो जाता है 63%। गायकवाड़ कमीशन के रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट करने के बाद ये 63% हो जाता है, जो कि वायलेशन है indra sawhney केस का, जो 1992 का केस है उसका वायलेशन है, because उसने Supreme Court ने उसमें क्लियरली बोला था कि जो 50% का क्राइटेरिया है वो लिमिट क्रॉस नहीं होना चाहिए, बट महाराष्ट्र के केस में 63% हो जाता है। तो then matter जाता है बॉम्बे हाई कोर्ट में। बॉम्बे हाई कोर्ट में जब जाता है तो बॉम्बे हाई कोर्ट बोलता है कि ये जो मराठा कम्युनिटीज़ है वो सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड है, और उसने गायकवाड़ कमीशन का जो रिपोर्ट होता है उसके बेसिस पे बोलते हैं कि मराठा कम्युनिटीज़ को रिजर्वेशन मिलना चाहिए, और सही ठहराते हुए केस को डिसमिस कर दिया जाता है। Then matter जाता है Supreme Court में, जिसे Jayashree Laxman Rao Patil versus chief minister of Maharashtra case बोलते हैं, जिसपे कल यानी 5 मई 2021 को जजमेंट आया और Supreme Court ने कहा कि जो 50% का क्राइटेरिया था वो इधर वायलेशन हो रहा है उसका। indra sawhney का केस में जो 50% का हमने बताया था कि क्राइटेरिया है उसके ऊपर आप नहीं जा सकते, उसका वायलेशन है। गायकवाड़ कमीशन के रिपोर्ट पे Supreme Court ने कहा कि मराठास महाराष्ट्र में सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड हो सकते हैं, बट आप उनको रिजर्वेशन तभी दे सकते हैं जब कोई ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेज हो। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेज नहीं है, कोई इमरजेंसी सिचुएशन नहीं है, तो ये इमरजेंसी क्लॉज यानी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्लॉज को सेटिस्फाई नहीं करता है, तो आप 13% जो रिजर्वेशन दे रहे हैं वो टोटली इनवैलिड है। It means आप महाराष्ट्र में 50% का जो क्राइटेरिया है उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा, उसके ऊपर नहीं जा सकते। तो अब जो भी स्टेट थे, स्टेट्स बेसिकली ये इसलिए करते हैं क्योंकि जो उधर का लोकल पॉलिटिक्स है उसमें अपने को ऊपर दिखाने के लिए कि मैंने तो ये कम्युनिटी के लिए ये किया है और मैंने इस कम्युनिटी के लिए ये किया। तो I hope कि इस जो महाराष्ट्र से रिलेटेड जो रिजर्वेशन से जजमेंट था उसके आने के बाद काफ़ी सारे स्टेट्स अब एटलीस्ट कुछ साल के लिए तो ये मैटर बिल्कुल नहीं उठाएंगे। कोर्ट ने फर्दर कहा कि indra sawhney का जजमेंट जितना 1992 में वैलिड था उतना आज भी वैलिड है, इसको रिव्यू करने का या इसे छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। 50% क्राइटेरिया सारे स्टेट्स को फॉलो करना होगा, और ये इसको फॉलो करते टाइम ये नहीं भूलना चाहिए कि जब कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस आता है तभी आप 50% क्राइटेरिया जो indra sawhney केस के अकॉर्डिंग बताया गया था तभी उसको आप ब्रीच कर सकते हैं, तभी आप उसके आगे जाके रिजर्वेशन दे सकते हैं। तो गाइस हम लोगों ने इस वीडियो में समझा कि indra sawhney केस क्या है और मराठा रिजर्वेशन केस क्या है, इसमें Supreme Court ने क्या बोला और गायकवाड़ कमीशन के बारे में भी हमने जाना। तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। रिजर्वेशन से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट हो या इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप comment section में पूछ सकते हैं। Thank you.